हे गाइस मैं हूँ सीमा और Daawat चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आप सभी लोगों को गाइस अपनी Daawat फैमिली को नए साल की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ। Happy new year guys. आज स्पेशली मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ new year cake. तो हम लोग इस तरह का खूबसूरत सा cake बनाएंगे, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो ये cake बनाना शुरू करने से पहले हम लोग यहाँ पर cake के लिए टिन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये पाँच इंच का टिन लिया है गाइस, स्टील का डब्बा है। आप यहाँ पर एल्यूमिनियम का टिन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले तेल से ग्रीसिंग करने के बाद मैंने इसमें एक छोटा सा बटर पेपर का टुकड़ा भी डाल दिया है। अब ये टिन हमारा बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब बैटर बनाते हैं। बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप ये प्रीमिक्स लिया है। रेडीमेड प्रीमिक्स का आज मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। इसमें मैं दो छोटी चम्मच तेल डाल देती हूँ। आज हम लोग यहाँ पर ये Pineapple फ्लेवर का cake बना रहे हैं। तेल डालने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा-थोड़ा पानी और इसका हम लोग परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला बैटर तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी एकदम से ही आपको नहीं डालना है, क्योंकि अगर बैटर बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है ना तो इसे हम लोग बाद में एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। तो बस यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर मैं इसका बैटर तैयार कर लेती हूँ। आपको जिस भी फ्लेवर का बैटर बनाना है, cake बनाना है सॉरी, तो आप उस तरह का एसेंस इसमें डाल सकते हैं। तो आज मैं यहाँ पर Pineapple फ्लेवर का cake बनाने जा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर Pineapple एसेंस ले लिया है। हाफ टी स्पून के करीब मैंने इसमें Pineapple एसेंस डाल दिया है। हल्के हाथ से बस मिला लेंगे और देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए। रिबन कंसिस्टेंसी इसे कहते हैं। ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा थिक है। तो चलिए पहले से ही ग्रीस किए हुए टिन में मैंने ये सारा बैटर अब डाल दिया है। अब बस दो से तीन बार इस बैटर को, इस टिन को हम लोग टैप टैप कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा एयर इसमें से निकल जाए। अब ये बेक करने के लिए रेडी है। इसे बेक करने के लिए मैंने गैस पर 10 मिनट पहले ही लो फ्लेम पर ये कुकर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। अब ये प्रीहीट हो चुका है गाइस। अब बस नीचे एक स्टील का स्टैंड रखकर मैं इसके ऊपर ये cake टिन रख देती हूँ और यहाँ पर हम लोग कुकर का ढक्कन लगाकर इसे 35 से 40 मिनट तक लो फ्लेम पर बेक कर लेंगे। रबर की रिंग और सीटी निकाल कर रखनी है। तो यहाँ पर पूरे 35 मिनट्स हो चुके हैं। देख लीजिए हमारा cake अच्छी तरह से बेक हुआ है और एकदम परफेक्टली फूल भी चुका है। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं कि ये अंदर तक पका है कि नहीं। पिक यहाँ पर पूरी तरह से क्लीन आ चुकी है। इसका मतलब है हमारा cake अच्छी तरह से बेक हुआ है। चलिए मैं अब इसे बाहर निकाल लेती हूँ और इस स्पॉन्ज को हम लोग अभी पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और बाद में इसके ऊपर आइसिंग करेंगे, डेकोरेशन करेंगे।
तो यहाँ पर हमारा cake पूरी तरह से ठंडा हो चुका है गाइस। चलिए इसे डीमोल्ड कर लेते हैं और जब भी cake डीमोल्ड करना है तब ये पूरी तरह से ठंडा होना ज़रूरी है। देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। इसके नीचे का जो बटर पेपर है उसे भी निकाल लेते हैं और बस अब इसके दो लेयर्स हम लोग कट कर लेंगे। एकदम छोटा सा cake हमने बनाया है गाइस, तो इसके दो ही लेयर्स मैं यहाँ पर आज कट कर रही हूँ। तो इस तरह से चाकू की मदद से, नहीं तो धागे की हेल्प से आप इसके लेयर्स इस तरह से कट कर सकते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो यहाँ पर cake बोर्ड के ऊपर मैंने पहले से ही Whipped cream तैयार करके रखी थी, वो थोड़ी सी लगा ली है। इसकी वजह से हमारा जो cake है वो नीचे से जगह से नहीं हिलेगा। और बस स्पॉन्ज के ऊपर मैंने थोड़ा सा शुगर सिरप लगा दिया है। शुगर सिरप के लिए आपको दो चम्मच चीनी में एक चौथाई कप पानी मिलाना है, तो आपका शुगर सिरप तैयार हो जाता है। और यहाँ पर पाइपिंग बैग में मैंने ये तैयार Whipped cream भर दी है और इस तरह से cake के ऊपर लगा दी है। अब बस पैलेट की हेल्प से हमें इसे इस तरह से स्प्रेड करना है। और आज मैं यहाँ पर ये Pineapple फ्लेवर का cake बना रही हूँ, इसीलिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे ये Pineapple क्रश। आप जिस भी फ्लेवर का ये cake बनाना चाहते हैं उस तरह का क्रश आपको इसमें यूज़ करना पड़ेगा। तो ये क्रश मैंने दो चम्मच के करीब यहाँ पर डाल दिया है। अब जो नीचे की साइड थी गाइज वो मैंने ऊपर रख दी है, क्योंकि जो डोम शेप आया था थोड़ा सा वो मैंने साइड नीचे रख दी थी। ऊपर का शेप एकदम प्लेन आए, इसीलिए आपको नीचे वाली साइड ऊपर रखनी है। और इसे भी मैंने शुगर सिरप से सोक कर लिया है। अब हम लोग Whipped cream से ये पूरा जो स्पॉन्ज है गाइज उसे कवर कर लेंगे। तो जहाँ पर भी आपको गैप्स वगैरह दिखाई दे रहे हैं वहाँ पर आपको इस तरह से क्रीम लगानी है। यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में Whipped cream लगती है। यहाँ पर ये cake डेकोरेट करने के लिए मैंने आधा कप यानी कि 100 एम एल व्हिपिंग क्रीम ले ली थी और उसे इलेक्ट्रिक बीटर से बीट कर लिया था। तो क्रीम लगाने के बाद मैं यहाँ पर पैलेट की मदद से इसे स्मूथ कर रही हूँ। और जो साइड्स है वहाँ पर भी हम लोग एक्स्ट्रा की जो Whipped cream है उसे निकाल लेंगे और इसे स्मूथ बना लेंगे। जो टॉप के ऊपर एक्स्ट्रा की Whipped cream आई है उसे भी इस तरह से निकाल लेना है ताकि इसे एकदम फिनिश्ड लुक मिले। तो देखिए हमारा जो cake है वो आइसिंग होकर यहाँ पर तैयार है। अब इसके बाद हम लोग इसे स्काई ब्लू कलर से कवर करेंगे। शेडिंग वाला कलर हमें चाहिए तो यहाँ पर मैंने लिक्विड कलर का यूज़ किया है। बस तीन से चार ड्रॉप्स मैंने ये जो लिक्विड स्काई ब्लू कलर है वो इसके ऊपर डाल दिया है और पैलेट की मदद से बस इस तरह से आपको बस हल्के हाथ से घुमाना है गाइस, तो अपने आप पूरा शेडिंग इफेक्ट आ जाता है और ये दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हैं। ना ही हमने यहाँ पर पाइपिंग जेल का, न्यूट्रल जेल का यूज़ किया है। सिंपल से हमने सिर्फ कलर इस तरह से इसके ऊपर लगा दिया है और देखिए कितना ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा है। जिगजैग वाला स्क्रैपर लेकर मैंने ये जिगजैग वाली साइड डिज़ाइन भी बना दी है।
और बस अब इस cake को आप लोग चाहे तो 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। यहाँ पर ऊपर की जो फ्लावर्स है गाइस, उसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वाइट कलर की whipped cream ले ली है और ये जो रोज़ फ्लावर्स बनाने का नोज़ल है उससे मैं इस तरह से फ्लावर्स बना रही हूँ। अगर आप नए हैं, बिगनर हैं, इस तरह के रोज़ फ्लावर्स कैसे बनाते हैं वो आपको नहीं आता है तो नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे रही हूँ, वहाँ पर जाकर आप इस तरह के रोज़ फ्लावर्स आसानी से कैसे बनाना है वो भी सीख सकते हैं। तो वाइट कलर की क्रीम में मैंने ये फ्लावर्स बना दिए हैं और जो पिंक कलर में स्प्रे कलर्स मिलते हैं गाइस, उससे हम लोग इसे कलर करेंगे। तो ये बहुत ही आसानी से हो जाता है क्योंकि whipped cream में हमें कलर मिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। देखिए हमारा रोज़ फ्लावर तैयार है। और जब भी कभी आप फ्लावर्स बनाते हैं उसे डेकोरेट करने से पहले थोड़ा सा बेस आपको नीचे देना है cake के ऊपर इस तरह से, और बस हल्के हाथ से हम लोग इसके ऊपर ये फ्लावर रख देंगे। दूसरा भी फ्लावर मैंने यहाँ पर तैयार करके लिया है और उसे भी हम लोग सेम उसी तरीके से बेस देते हुए उसके ऊपर रखेंगे। कैंची की मदद से नहीं तो कांटा चम्मच या फोक की मदद से आप लोग उसे आराम से उठाकर इसके ऊपर रख सकते हैं। अब यहाँ पर new year cake है तो इसके ऊपर हम लोग happy new year लिख सकते हैं, नहीं तो वेलकम 2021 लिख सकते हैं। जो भी चाहे, अगर आप ये cake किसी के बर्थडे के लिए बना रहे हैं तो आप हैप्पी बर्थडे भी लिख सकते हैं, नहीं तो प्लेन रोज़ फ्लावर्स बनाते हुए भी इस cake का डेकोरेशन कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल आपके ऊपर है कि आपको ये cake किस ओकेजन पर बनाना है, किसके बर्थडे के लिए बनाना है या एनिवर्सरी पर बनाना है। तो यहाँ पर मैंने वेलकम 2021 इसके ऊपर लिख दिया है। तो देखिए यहाँ पर हमारा cake अब इसके बाद बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से मैं whipped cream से ही ये नाम इसके ऊपर लिख रही हूँ। आपको बस पाइपिंग बैग में whipped cream भरकर उसे छोटा सा एकदम कट लगाना है। अब ये बिल्कुल तैयार है। तो नीचे की जो साइड की डिज़ाइन है गाइस बॉर्डर की, उसे बनाने के लिए मैंने whipped cream में हल्का सा पिंक कलर मिला लिया है और ये जो इस तरह का नोज़ल आता है, स्टार नोज़ल भी हम लोग इसे कह सकते हैं, इस नोज़ल से हम लोग इस तरह की छोटी-छोटी स्टार्स यहाँ पर बना लेंगे। तो देखिए अभी से ही हमारा cake बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने लगा है। और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी ग्रीन कलर वाली whipped cream ले ली है और इससे हम लोग ये जो फ्लावर्स हमने बनाए हैं उसके साइड्स में थोड़े से लीव्स भी बना लेंगे ताकि ये फ्लावर्स हमारे और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। इसे बनाने के लिए आपको सिंपली जो पाइपिंग बैग है उसे we cut लगाना है और हाथ को इस तरह से शेक करते हुए ये लीव्स या पत्ते बनाने हैं।
अब यहाँ पर मैंने डेकोरेशन के लिए थोड़े ये जो सिल्वर शुगर बॉल्स आते हैं वो ले लिए हैं, ये उसके ऊपर हम लोग डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास जो भी डेकोरेशन का सामान है उसका यूज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा न्यू ईयर का cake बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आपको ये cake कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और अच्छा लगा है, हमेशा की तरह पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और Daawat चैनल पर अगर आप नए हैं, ऐसी बहुत सारी cake की और दूसरी भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो Daawat चैनल को ऐसी नई नई और बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद साथ में जो बेल बटन या घंटी का बटन है ना गाइज़, उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि जब भी मैं चैनल पर नया वीडियो, नई रेसिपी अपलोड करूँगी तो उसका सबसे पहले वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, once again happy new year guys.